find a smallest square number that is exactly divisible by each of the following देखिए आपको छोटी से छोटा square number find करना जो बिल्कुल exactly है ना बिल्कुल 4, 9, 10 से fully divide हो जाए ना भाग चले जाए तो इस तरह की number निकालने के लिए सबसे पहले हमें LCM लेना पड़ेगा 4, 9 और 10 का क्योंकि यह smallest number की बात करी है ना LCM लेते हैं देखिए LCM ही क्यों निकाल रहे हैं बच्चों क्योंकि हमें LCM की definition पता है LCM वो छोटा सा छोटा number होता है smallest से smallest number होता है जो given number से exactly divisible होता है given number कौन जिसका वो LCM खुद है ठीक है तो देखिए 4, 9 और 10 का हम निकालेंगे LCM so LCM of 4, 9 and 10 हम division method से निकाल लेते है 2, 2 जा 4, 9 नहीं जाता exactly लिख दिया 2, 5 जा, 2 बन जा, 9 नहीं जादा 2 से, 5 भी नहीं जाता लिख दिया 5 अंजा, ओके, देन हम 9 से ही कर देते हैं direct LCM ले रहे हम, आना, 9, 5 जा 45, 45, 2 जा 90, 92 जा 180 LCM आ गया 180, ठीक है, अब इसके करेंगे बच्चों क्या prime factorization, 180 के 180 के prime factorization क्या हो गए, वैसे तो यहां से आप निकाल सकते थे 290 जा, 2 से 45 टाइम्स, 5 से 9 टाइम्स, एन 3 से 3 टाइम्स, 3 से 1 टाइम्स तो इसके prime factor देख रहे हैं, आप 2 into 2, into 3, into 3, into 5 अब वो smallest square number निकालना है, जो exactly divisible हो, 4, 9, 10 से तो पहले इसको क्या बनाना पड़ेगा, इसको perfect square बनाना पड़ेगा इसको perfect square बनाने के लिए आप देख रहे हैं, इसमें 5 मिसिंग है, तो आप 180 को 5 से into करोगे, इसको perfect square बनाने के लिए, तो आपके पास पॉन्वर्क संक्या perfect square number आ गया 900, तो 900 वो छोटी से छोटी संक्या वो smallest number है, जो बिल्कुल 4, 9, 10 और 4, 9, 10 से डिवाइड होगा, exactly 4, 9 और 10 से divisible होगा, तो आपका answer आ गया 900, तो देखें बर्चों, अब इस question number 9 को लिखना कैसे आपको, find a smallest square number that is divisible भी question था आपका, तो आपने सबसे पहले LCM निकाल लिया था, ठीके, LCM निकाल ला था, हमार पास आया था 180, ओके, LCM आया था हमारा 180, अब यह हम देख रहें कि prime factor, ठीके, 2 x 2 x 3 x 3 x 5 आ रहें 180 के, यह भी हमने निकाल लिया था, prime factor निकाल के बताया थे, हाना, तो 180 एक perfect square नहीं है, पुन वर्क संख्या नहीं है, तो इसे पुन वर्क संख्या प्रफेक्ट square बनाने के लिए आप इससे किस से into करेंगे, 5, क्योंकि 5 का pair नहीं बन पा रहा था, यहां देखी, तो 5 से into करेंगे, 5 से into किया, तो आपके पास square number obtained हो गया, 900, आपको इस चरह से इस language form में लिखना है, तो मैं आपको इस लिए दिखा रहा था, जिससे आपको पता लग जाए, कि आपको इस question की language कैसे लिखनी है, okay, solve आपको करके बता दिया था,